नमस्कार, capital tv में आपका स्वागत है। इस वक्त की बड़ी खबर, ब्रेकिंग खबर ईडी के हवाले से आ रही है, जिसमें यह बताया जा रहा है कि Arvind Kejriwal को आठवां समन भेजा गया है। पिछले सात समन में Arvind Kejriwal ईडी के साथ आंख मिचौली खेल रहे हैं। कभी कहते हैं कि मैं बिजी हूं, कभी कहते हैं मुझे योगा करना है, विपासना करने जाना है, कभी कहते हैं कि मुझे तंग किया जा रहा है, कभी कहते हैं कि ये समन ही गैर कानूनी है। तमाम तरह की बहानेबाजी कर रहे हैं, लेकिन ईडी ने आठवां समन भेजा है। चार तारीख को फिर से उन्हें न्योता दिया है कि चीफ मिनिस्टर साहब आप ईडी के दफ्तर आए, आपसे शराब घोटाले के बारे में कुछ पूछताछ करनी है, आपके रोल के ऊपर कुछ सवाल पूछना है। लेकिन केजरीवाल हैं जो ईडी के दफ्तर जाने को तैयार ही नहीं है। लेकिन ईडी बार-बार ये समन क्यों भेज रही है, इसका क्या आगे हश्र होने वाला है, इस केस में केजरीवाल क्या फंसते जा रहे हैं या फिर उनकी चालाकियां काम आने वाली हैं, ये तमाम जानकारी के साथ हमारे साथ इस बार सुप्रीम कोर्ट के लॉयर और देश के पीआईएल मैन Ashwini Upadhyay जी हैं। अश्विनी जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद।
ये बताइए, ये तो आठवां समन भेजा गया, ये बार-बार जो केजरीवाल नहीं जा रहे हैं तो क्या अपने ऊपर मुसीबत मोल रहे हैं या फिर वो चकमा देने में कामयाब हो जाएंगे?
नहीं, चकमा तो नहीं दे पाएंगे, स्वाभाविक सी बात है, भारत छोड़ के तो भाग नहीं पाएंगे। लेकिन वो अपने आप को ही खुद ही एक्सपोज कर रहे हैं। पहले कहते थे हमें सीबीआई दे दो, ईडी दे दो, हम जो है भ्रष्टाचार खत्म कर देंगे, हम लोगों को जेल में डाल देंगे, हम सबकी जांच करवाएंगे। अब जब सीबीआई उनको कह रही कि आप आओ जरा अपना बयान दर्ज करा दो, आप क्या-क्या जानते हो, बड़ी सीधी सी बात है, अगर उनके दिल में कुछ है नहीं, अगर उनको वो बिल्कुल पाक साफ हैं, और दूसरा सिसोदिया ने जो घोटाला किया उसमें केजरीवाल का कोई लिंक नहीं है, फिर केजरीवाल को जाने से डरना नहीं चाहिए। अगर जो कुछ संजय सिंह ने किया है उसी परिप्रेक्ष्य में केजरीवाल जी को ईडी बुला रही है कि आप जरा आइए मुझे बताइए कि जो संजय सिंह ने खेल किया उसमें आपका क्या है, तो जाके बता देना चाहिए भैया मैं नहीं जानता संजय सिंह ने जो किया होगा किया होगा, सत्येंद्र जैन ने जो किया होगा किया होगा, सिसोदिया ने जो किया होगा किया होगा, अमानुल्लाह खान ने जो किया होगा किया होगा। अब वो लोग जेल में हैं, ईडी इनको बुला रही है कि आप आइए जरा आपसे कुछ बातचीत बातचीत करनी है, पूछताछ करनी है। उसके लिए कभी हम योगा करने जा रहे हैं, विपासना करने जा रहे हैं, कभी हम पॉलिटिकल रैलियों में जा रहे हैं, कभी यहाँ जा रहे हैं, कभी वहाँ जा रहे हैं। तो इसका मतलब वो मजबूर कर रहे हैं, एक पॉलिटिकल गेम खेल रहे हैं कि किस दिन ईडी आए उनको घर से उठा ले, उसके बाद फिर दिन पूरे देश में ड्रामा करें कि जी संविधान खतरे में आ गया है, लोकतंत्र खतरे में आ गया है, देखो हमको पकड़ा जा रहा है। अरे ईडी आपको अपने ऑफिस में बुला रही है, ऐसा तो है आपको कोड़े लेके तो कोड़े तो मारेगी नहीं, स्वाभाविक सी बात आपसे पूछताछ करेगी। मेरा तो ये कहना है कि जो बार बार ये कहते हैं, जैसे कल भी ड्रामा कर रहे थे कि आ, सिसोदिया को एक साल हो गए जेल में रहते हुए, सत्येंद्र को साल भर में हो गए।
इनके पास एक बहुत अच्छा ऑप्शन है, सीधे कोर्ट में एक एप्लीकेशन फाइल करें कि भाई हम सत्येंद्र जैन, मनीष सिसोदिया, संजय सिंह, हम और अपना केजरीवाल, अपना खुद का, हम लोग अपना नार्को टेस्ट कराना चाहते हैं, पॉलीग्राफ कराना चाहते हैं, ब्रेन मैपिंग कराना चाहते हैं। जैसे केजरीवाल जी प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहते हैं कि देखो हम चारों लोग ईमानदार हैं, बेटर ये होगा कि उस नार्को पॉलीग्राफ ब्रेन मैपिंग का लाइव हो जाए, सवालों की लिस्ट ईडी के पास होगी, सीबीआई के पास होगी, ये उसका जवाब देंगे, उसको बाकायदा लाइव कर देंगे, पूरे देश को पता चल जाएगा कि सीबीआई इनको परेशान कर रही है, ईडी इनको परेशान कर रही है, ईमानदार है या नहीं है।
ईमानदार है या नहीं है,
मुझे लगता है कि इनको अगर एक्सपोज करना है ईडी को, सबसे बढ़िया तरीका है कि अपना narco polygraph brain mapping test करवाना चाहिए और वो भी लाइव करवाना चाहिए, रिकॉर्डिंग में नहीं, क्योंकि रिकॉर्डिंग में कई बार हो सकता है कि भाई ईडी उसको कुछ उसमें छेड़छाड़ कर दे।
माने पूरी ईमानदारी से सारी चीजें दुनिया के सामने आनी चाहिए।
सबसे बढ़िया, सबसे बढ़िया यही है कि इनको तत्काल कोर्ट में एप्लीकेशन देना चाहिए, ईडी में एक एप्लीकेशन देना चाहिए, सीबीआई में एक एप्लीकेशन देना चाहिए और खुलेआम कहना चाहिए पूरी मीडिया बुलाओ, मेरा नार्को टेस्ट करो, मेरा पॉलीग्राफ करो, मेरा ब्रेन मैपिंग करो। लेकिन सच्चाई तो ये है कि उससे भाग रहे हैं, ये सीधे सीधे तो सवाल जवाब कर नहीं रहे, नार्को कहाँ से कराएंगे पॉलीग्राफ।
एक टेक्निकल मसला भी सामने आ रहा है, वो बार बार अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही है, आतिशी मान लेना तो सौरभ भारद्वाज, ये आते हैं मीडिया के सामने लोगों को गुमराह करने के लिए कि ये जो बार बार आप समन भेज रहे हो ये गैर कानूनी इसलिए भी है क्योंकि मैटर जो है वो ऑलरेडी कोर्ट के अंदर है, जिसको आगे कोर्ट डिसाइड करेगी, और इसीलिए ये तमाम समन जो है वो इलीगल हैं। सवाल बड़ा सिंपल है कि क्या केजरीवाल ये जो एक नैरेटिव क्रिएट करना चाह रहे हैं कि ईडी तंग कर रही है जबकि कोर्ट में केस चल रहा है, क्या दोनों केस एक है या दोनों केस अलग-अलग है? ये क्या लोकस स्टैंडाई कानून की दृष्टि से?
देखिए, पहली बात तो नैरेटिव का मैं आपको जवाब दे दूं। केजरीवाल थे जो चुनाव के पहले कहते थे कि दिल्ली में जितने लोगों का बेनामी बंगला है, बेमा-, बेनामी फार्म हाउस है, बेनामी फ्लैट, हम सबको पकड़ेंगे। ये केजरीवाल कहते थे।
केजरीवाल कहते थे,
मैंने पीआईएल फाइल किया 2018 में कि प्रॉपर्टी को आधार से लिंक कर दो। 2024 आ चुका है, 6 साल हो गए दिल्ली की सरकार, केजरीवाल साल सरकार ने न तो प्रॉपर्टी को आधार से लिंक किया, ऊपर मेरी पीआईएल का विरोध कर रहे हैं, मेरी पीआईएल का विरोध कर रहे हैं कि प्रॉपर्टी आधार से लिंक नहीं होना चाहिए।
जबकि प्रॉपर्टी अगर आधार से लिंक कर दिया जाए तो सारा बेनामी सारे चोर पकड़े चले जाए।
सारा बेनामी संपत्ति। दूसरा, मैनिफेस्टो में लिखा हुआ था, पहले वाले चुनाव के मैनिफेस्टो, दूसरे चुनाव के मैनिफेस्टो, हम दिल्ली में इतनी कोर्ट बना देंगे कि सारे मुकदमों का फैसला एक साल में हो जाएगा। मुकदमों का फैसला एक साल में ये इसलिए नहीं करवा रहे हैं, इनके विधायकों के रिश्तेदार, साली, सरहज, मौसा, मामा, सब फंसे पड़े हुए हैं। तो सांसदों विधायकों वाला मुकदमा तो एमएलए एमपी कोर्ट में चला गया जो हमारी पीआईएल पे बना है, लेकिन जो साली की, सरहज की, मौसी की, चचेरी नानी की, मामी वाली जो प्रॉपर्टी है वो मुकदमा ट्रांसफर नहीं हो रहा है। अब ये पहले कहते थे हम इतना कोर्ट बनाएंगे, मोहल्ला क्लिनिक से ज़्यादा तो हम कोर्ट बना देंगे कि सबका मुकदमा एक साल में डिसाइड हो। आज तक इन्होंने दिल्ली में कोर्ट नहीं बनाई, क्यों? जिससे मुकदमा लंबा चले और इनका मामला जल्दी डिसाइड ना हो।
इसको लेकर के सुप्रीम कोर्ट से भी लताड़ पड़ी है इनको कि भाई तुम पैसे क्यों नहीं रिलीज कर रहे हो। अब तो एक नया <laughs> खेल सामने आ रहा है कि Arvind Kejriwal का जो दफ्तर है वो दिल्ली हाई कोर्ट के जमीन के ऊपर है।
जमीन के ऊपर, मतलब कह तो रहा हूं ना, वो कहते नहीं आए थे हरिभजन को ओटन लगे कपास, आए थे जातिवाद खत्म करने, रोज जाति का जहर घोल रहे हैं, आए थे भ्रष्टाचार खत्म करने, मंत्री जेल में हैं और खुद सीबीआई के साथ, ईडी के साथ।
ये तो नैरेटिव का मामला हो गया। टेक्निकल पॉइंट, ये जो दो केस, एक जो ऑलरेडी जो चल रहा है कि आप जो है फोर्टी फाइव को जो है आप फिफ्टी के तहत जो है आपने निरादर किया है, तो वन सेवेंटी फोर आपके आईपीसी के तहत आपको पनिशमेंट लेना है। वो केस जो चल रहा है और जो समन दिया जा रहा है, ये जो घालमेल कर रहे हैं उसकी क्लैरिटी जरा से दीजिए।
देखिए बहुत सीधी सी बात है, सीबीआई जो केसेस करती है, सीबीआई आई इंडियन पिनल कोड को फॉलो करती है। ईडी अपना खुद का एक प्रोसीजर है, ईडी के अपना एक स्पेशल उसकी प्रोसीडिंग चलती है। ईडी के पास जो पावर है वो सीबीआई से कई गुना ज़्यादा होती है। ईडी को बिल्कुल अधिकार है कि वो अपने मामले में अलग से वो पूछताछ करे, क्योंकि सीबीआई तो केवल ये जांच करती है भाई अपराध क्या क्या हुआ, वो बेनामी लेन देन क्या हुआ, पैसा कैसे गया, ट्रेल उसकी कैसी है। ऐसा भी तो हो सकता है ना कि जो सिसोदिया ने खेल किया है वो सिसोदिया ने केजरीवाल के कहने पे ही वो खेल किया हो। अब सिसोदिया उसको कुछ बता रहे हो, कुछ टिप्स दे रहे हो, लेकिन ईडी इनसे उसको वेरीफाई कराना चाहती हो। तो बिल्कुल ये जो कह रहे हैं ना कोर्ट में मुकदमा चल रहा है तो सम्मन क्यों आ रहा है, ये बिल्कुल लोगों को गुमराह करने वाली बात है। कोर्ट में मुकदमा चल रहा है, उसकी फर्दर इन्वेस्टिगेशन के लिए ये सम्मन दिया जाता है। कई बार ऐसा होता है चार्जशीट फाइल हो जाती है कोर्ट में, इसके बावजूद एजेंसी को लगता है कि नहीं जांच कंप्लीट नहीं हुई है। तो कंप्लीट ट्रायल हो, कंप्लीट जस्टिस हो, उसके लिए कंप्लीट इन्वेस्टिगेशन जरूरी है। कंप्लीट इन्वेस्टिगेशन के लिए जरूरी है कि उस ट्रेल में जितने लोग आ रहे हैं, उस लूप में, उस जो पैसे का पूरा खेल हुआ है, किससे किससे बात हुई है, कौन कौन उसमें बात कर रहा था, कौन कौन इंस्ट्रक्शन दे रहा था, तो स्वाभाविक सी बात उसके लिए फर्दर इन्वेस्टिगेशन हो।
अब ये बताइए कि जो आठवां समन भी मोस्ट प्रोबेबली वो नहीं जाएगा, क्या केजरीवाल ये जो तमाम समन्स का निरादर कर रहा है, उसकी अवहेलना कर रहा है, वो प्रेजेंट अपने आप को नहीं कर पा रहा है, इससे केजरीवाल की मुश्किल बढ़ेगी?
केजरीवाल इसमें खेल ये कर रहे हैं कि केजरीवाल चाह रहे हैं कि आठ हो जाए, नौ हो जाए, दस हो जाए और एक दिन ईडी हमको आके हमारे घर से ले जाए। बस वो चाहते हैं कि कैमरा के सामने, विजुअल के सामने, पूरे देश की मीडिया के सामने ये दिखाना चाह रहे हैं कि हमको जी देखो, हम तो बड़े ईमानदार हैं, हमको ईडी घसीट के ले जा रही, बस इतना उनका। और फिर उनके पास एक कहने के लिए झूठा भी है कि देखो जी सोरेन को पकड़ लिया, इनको पकड़ लिया, उनको पकड़ लिया, सिसोदिया को पकड़ लिया, हमारी पार्टी का, ये तो कहानी है।
मतलब घोटाले का राजनीतिकरण करना चाह रहे हैं।
घोटाले का राजनीतिकरण करना चाहते हैं, पब्लिक का इमोशनल सेंटीमेंट जीतना चाहते हैं, ये दिखाना चाहते हैं कि देखो जी हम तो बड़े अच्छे हैं, हमको घसीट के ले जा रही ईडी, ईडी विरोधियों को परेशान करती है। अरे भैया, आप ही कहते थे ईडी दे दो, सीबीआई दे दो, भ्रष्टाचार खत्म करते हैं। आप कह रहे थे ईडी सीबीआई दे दो, मैं प्रियंका गांधी को जेल में डालूंगा, वाड्रा को जेल डालूंगा, सोनिया को जेल में डालूंगा। अब आप ही उसके सामने नहीं जा रहे हो, तो इससे बड़ा पाखंड क्या होगा। और आज की डेट में इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के ज़माने में जहां सबके पास डेटा फ्री है, सब लोग देख रहे हैं, लोग capital tv को भी देखते रहते हैं, सबको भी देखते रहते हैं, तो उनको पता है दूध का दूध क्या है, सच्चाई क्या है, इनकी कहानी क्या है, सब।
अभी नया, नई बात उन्होंने कही है कि भाई हमें कोई डर नहीं है, मैं ईडी से नहीं डरता, मैं इंडिया गठबंधन के साथ खड़ा हूं।
देखिए, आज की डेट में केजरीवाल जी जो बातें कह रहे हैं, सत्येंद्र जी जैन जेल जाने से पहले वही बात कह रहे थे। आज तक न डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ने बेल दिया, न हाई कोर्ट ने दिया, न सुप्रीम कोर्ट दिया। जो बातें केजरीवाल आज कह रहे हैं, यही संजय सिंह कहते थे, दहाड़ दहाड़ के कहते थे, चिल्ला चिल्ला के कहते थे। डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ने जमानत नहीं दिया, हाई कोर्ट ने नहीं दिया, सुप्रीम कोर्ट ने नहीं दिया। जो आज केजरीवाल कह रहे हैं, यही सिसोदिया भी कहते थे। दुनिया का या विश्व का या भारत का सबसे अच्छा शिक्षा मंत्री जो भी है, मैं ये वो कह,
पूरे ब्रह्मांड का सबसे बढ़िया।
आज तक उनको जमानत नहीं मिली, सुप्रीम कोर्ट तक से जमानत नहीं मिली। अब इनको पूरी तरीके से समझ में आ गया है कि मैं जेल जाने वाला हूं। ये खुद जाएंगे पूछताछ करने, वहां इनको ईडी पकड़ ले, वहां इनका फिर कोर्ट इनको ट्रांसफर कर दे, कोर्ट इनको जेल भेज दे, तो इनको वो सहानुभूति नहीं मिल पाएगी। ये चाह रहे हैं कि इनको पकड़ के ले जाए, जबरदस्ती आके ले जाए, जिससे हंगामा खड़ा कर सके।
आपका बहुत बहुत धन्यवाद पूरी जानकारी देने के लिए, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो आपने देखा किस तरीके से केजरीवाल का गेम प्लान। Ashwini Upadhyay जी केजरीवाल के बहुत पुराने मित्र रहे हैं, वो जड़ से जानते हैं केजरीवाल क्या करना चाहता है, क्या हासिल करना चाहता है। दरअसल केजरीवाल खुद को नाखून कटा करके शहीद साबित करना चाह रहा है कि कोई आओ पकड़ के ले जाओ, ताकि ये सहानुभूति वो जनता के बीच ले सके कि मैं तो ईमानदार हूं, लेकिन ईडी वाले हमें ज़बरदस्ती पकड़ रहे हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें और capital TV को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।